अस्सलामुअलैकुम dear students, welcome to active learners point. आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं स्टैंडर्ड थर्ड का EVS-1 का chapter number 11 our need for air. इस चैप्टर, चैप्टर के क्वेश्चंस के सॉल्यूशन देखेंगे हम। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है पूरी वीडियो, वीडियो एंड तक देखिए। मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप लोग वीडियो पूरी देखते जाइए, सिर्फ क्वेश्चन के आंसर तक ही आप महदूद मत रहिए। इसको समझिए भी कि क्वेश्चंस आपको कैसे पूछे जा रहे हैं, उसका आंसर किस तरह से लिखना है और कैसे आपको आंसर करना है। और सेकंड, अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, इसमें आपका ही फ़ायदा है क्योंकि चैनल पर आने वाली नई नई वीडियो आप तक पहुँचेंगी। बेल आइकन के ऑल बटन को दबा दीजिए। चलिए आपका ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए वीडियो स्टार्ट करते हैं। our need for air, हमारी हवा की ज़रूरत। क्वेश्चन नंबर ए है व्हाट्स द सॉल्यूशन, आप क्या करेंगे भला, क्या सॉल्यूशन निकालेंगे आप। In a crowded place someone is feeling suffocated that is finding it difficult to breathe. जो क्राउडेड प्लेस है, किसी को बहुत मतलब घुटन हो रही है, सफो-, सफोकेटेड मतलब घुटन हो रही है और सांस नहीं लेने आ रही है भीड़ की वजह से, तो आप क्या करेंगे? तो इसका आंसर है when someone is feeling suffocated he और she should be taken to some open place to breathe in fresh air. तो उस भीड़ में से उसको सबसे पहले हटाना चाहिए और फ्रेश एयर में लेकर आना चाहिए, ठीक है, ताकि उसकी घुटन कम हो। सेकंड है क्वेश्चन नंबर बी का, बी है फिल इन द ब्लैंक्स। इसके लिए आपको ऑप्शंस भी दिए हुए हैं कि नीड, एयर और ब्रीथिंग, और इनको सही जो आंसर है आपको ये फिल करना है। तो फर्स्ट है as dash goes on continuously a sleeping man's chest can be seen going up and down. तो एज ब्रीथिंग, राइट आंसर है as breathing goes on continuously a sleeping man's chest can be seen going up and down. यानी कि ब्रीथिंग की वजह से सोए हुए इंसान का जो चेस्ट है, जो सीना है, ऊपर नीचे होता रहता है। सेकंड है there is air spread all around us, यानी कि हमारे जो अतराफ क्या फैली हुई है, हवा। There is air spread all around us. Third है like us all living things have a need for air. हमारी तरह दूसरे लिविंग थिंग्स को भी क्या ज़रूरी है, एयर, यानी कि नीड मतलब ज़रूरी है, ठीक है।
उसके बाद है question number C, answer the following questions. Question number C का फर्स्ट है, what do you fill into a balloon when you blow it. Means आप जब जो बैलून है उसको जब आप फुलाते हो तो आप उसमें क्या भरते हो? तो उसका राइट आंसर है when we blow a balloon we fill air into it. तो हम जब उससे फुलाते हैं तब हम उसमें क्या भरते हैं? एयर भरते हैं, यानी कि हवा भरते हैं। सेकेंड क्वेश्चन है why do we need air, हमें हवा की ज़रूरत क्यों होती है? इसका राइट आंसर है we need air to breathe in so that our body can execute to function properly. हमें हवा की ज़रूरत सांस लेने के लिए होती है ताकि हमारी जो बॉडी है वो सही तौर पर फंक्शन कर सके। थर्ड क्वेश्चन है how do you know that a dog also breathes. आपको कैसे पता चलता है कि डॉग भी ब्रीथेस करता है, यानी कि, अ, सांस लेता है? इसका आंसर है when a dog breathes its chest goes up and down, so we say that a dog also breathes. जब डॉग ब्रीथ करता है तो उसका जो चेस्ट है वो अप डाउन होता है, तो हम कह सकते हैं कि डॉग भी ब्रीथिंग करता है। क्वेश्चन नंबर फोर है for what does a cat need air. बिल्ली को हवा की ज़रूरत किस लिए होती है? इसका आंसर है a cat needs air to breathe in for functioning properly of its body. उसकी बॉडी की प्रॉपर फंक्शनिंग के लिए ब्रीथिंग की ज़रूरत है। ठीक है, अब इसका है last question, question number D, true और फॉल्स। ट्रू और फॉल्स। फर्स्ट है all can see air all around us. क्या हम हमारे जो आसपास है अतराफ में एयर को देख सकते? तो नो, दिस इज फॉल्स। हम ऐसा नहीं कर सकते कि हवा हमें नज़र आती है, नहीं। तो ये जो स्टेंट, स्टेटमेंट है ये क्या है? फॉल्स है। सेकंड है fish use the air dissolved is water for breathing. जो फिश होती है यानी कि जो मछलियाँ होती है वो तनफ़ुस के लिए पानी में हलशुदा हवा इस्तेमाल करती है। तो इसका आंसर है right, true. This statement is correct, true. तो आई होप डियर स्टूडेंट्स आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, क्वेश्चन आंसर अच्छे से समझ में आए होंगे। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और बेल आइकन के ऑल बटन को दबा दीजिए। सब्सक्राइब करे बगैर मत जाइए, क्योंकि उसके बाद का जो सेकंड चैप्टर है आवर नीड फॉर फूड वो हम देखेंगे। पूरी वीडियो देखने के लिए शुक्रिया। Thanks for watching, keep learning. अल्लाह हाफिज़।